चलते चलते किसी डगर में जैसे अचानक मोड़ आता है, यूं ही कोई एक ही पल में सब कुछ पीछे छोड़ आता है। इन लाइनों को कंपोज किया है और गाया है Oscar winner A R Rahman ने। भारत के famous musician A R Rahman, जिनकी आवाज़ और गानों ने दुनिया भर में धूम मचाई और आज भी वो लोगों के दिलों में खास जगह रखते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि हिंदू परिवार में जन्म लेने के बावजूद ar rahman ने इस्लाम धर्म क्यों अपनाया और अब 29 साल बाद क्यों उनकी पत्नी सायरा से तलाक की खबरें आ रही और आखिर रहमान को इतनी ज़्यादा ट्रोलिंग का सामना क्यों करना पड़ रहा है? तो चलिए आज की अपनी स्पेशल स्टोरी में हम इन सारे सवालों की जवाब जानते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का aapkikhabar में बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ सुप्रिया सिंह। तो music composer ar rahman अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर कुछ समय से सुर्खियों में है, जिसकी वजह है कि उन्होंने शादी के 29 साल बाद तलाक की अनाउंसमेंट कर दी। वैसे ar rahman हमेशा से ही अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चा में रहे हैं, क्योंकि उन्होंने 1980 में मुस्लिम धर्म अपनाया था। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये थी कि उनका जन्म हिंदू परिवार में हुआ था, लेकिन बाद में उन्होंने इस्लाम धर्म अपना लिया। वहीं सन 2000 में बीबीसी में एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि आखिर उन्होंने मुस्लिम धर्म क्यों अपनाया, जिस पर ar rahman ने बताया कि एक सूफी थे जिन्होंने उनके पिता के आखिरी दिनों में उनका इलाज कराया था। दरअसल ar rahman के पिता कैंसर से लड़ रहे थे। वहीं जब बाद में वो और उनका परिवार 7-8 साल बाद उस सूफी से मिले तो उन्होंने दूसरा धर्म अपनाने का फैसला कर लिया। बता दें कि ar rahman ने अपनी आंतरिक शांति और जीवन में एक नई दिशा की तलाश में इस्लाम धर्म अपनाया, लेकिन उनके लिए एक आसान निर्णय नहीं था। पहले कुछ टाइम तक उन्होंने अपनी आस्था को लेकर संकोच महसूस किया, क्योंकि वो एक ऐसे समाज से थे जहां धर्म और संस्कृति की धारा काफ़ी ज़्यादा गहरी थी। लेकिन समय के साथ उन्हें इस्लाम धर्म से मानसिक और आध्यात्मिक संतुलन मिला। इसके बाद ar rahman की लाइफ में एक और इम्पॉर्टेंट मोड़ तब आया जब उन्होंने सायरा बानो से शादी की। सायरा बानो जो एक मुस्लिम परिवार से ताल्लुक़ रखती थी और वो रहमान की सबसे करीबी साथी बनी। दोनों ने एक दूसरे के साथ एक शांत और गहरा रिश्ता बनाया, जिसके बाद ar rahman और सायरा की शादी एक मिसाल बन गई और उनकी जोड़ी को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने लगा। उनके 4 बच्चे हुए और परिवार में हमेशा प्यार और शांति का माहौल बन गया। लेकिन जैसे जैसे वक्त बीतता गया, एक ऐसी घटना घटी जिसने इनकी शादी की स्टेबिलिटी को ही चुनौती दे दी। दरअसल हाल ही में ar rahman और सायरा के तलाक की खबरें सामने आई। इस खबर ने सोशल मीडिया पर हलचल मचा के रख दी। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके तलाक की वजह इमोशनल अनस्टेबिलिटी है, जिसकी वजह से उन्होंने तलाक का कदम उठाया है।
हालांकि रहमान ने इस बारे में ज़्यादा खुलकर बात नहीं की, लेकिन मीडिया में तरह-तरह की अफवाहें फैलने लगी, जिसमें कई लोगों का कहना था कि दोनों के बीच कुछ सालों से रिश्ते में खटास आ गई है। ये भी कहा गया कि ar rahman के करियर और पब्लिक लाइफ की वजह से परिवार पर असर पड़ रहा है। हालांकि दोनों ने हमेशा अपनी पर्सनल लाइफ को पब्लिक से अलग रखा है। लेकिन अफसोस की बात यह कि ये खबरें सिर्फ तलाक तक ही सीमित नहीं रही। जैसे ही तलाक की खबरें वायरल हुई, तुरंत ar rahman को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जाने लगा। बहुत से लोग उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में टिप्पणियां करने लगे। दरअसल ar rahman ने अपने पोस्ट में एक हैशटैग यूज किया था, जिसके बाद से सोशल मीडिया पर जहां कुछ सोशल यूजर्स उनके लिए संपत्ति व्यक्त कर रहे हैं, तो वहीं कुछ हैशटैग के लिए सवाल उठा रहे हैं। जिस पर ar rahman के पोस्ट पर एक यूजर ने कमेंट किया कि इस स्थिति के लिए हैशटैग कौन बनाता है, अपने एडमिन को फायर करो थलाइवा। वहीं एक ने लिखा कि इसके बाद हैशटैग क्यों, क्या आप पागल हो गए। इसके बाद एक यूजर ने कमेंट किया कि हम आपको तलाकशुदा जीवन की शुभकामनाएं देते हैं और हम आपकी निष्ठा का सम्मान करते हैं। वैसे हम आपको बता दें कि रहमान जो हमेशा अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को निजी रखना पसंद करते थे, लेकिन अब सोशल मीडिया की ट्रोलिंग का शिकार हो गए। हालांकि उन्होंने इस पर कोई रिएक्शन नहीं दिया है। वैसे देखा जाए तो ar rahman की ज़िंदगी एक इंस्पिरेशन है। उन्होंने ये सिखाया कि किसी भी मुश्किल वक्त में हमें अपने धर्म, कला और जीवन के उद्देश्य से जुड़े रहना चाहिए। बहरहाल आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप उनके तलाक के बारे में क्या सोच रखते हैं और आपके अकॉर्डिंग उनका तलाक लेना कितना सही है और गलत। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए aapkikhabar.